स्वागत है आपका मनान फास्ट फ़ूड चैनल पर। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि अंडे के पकोड़े कैसे बनाएँ। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। मैंने लिए हैं यहाँ पर दो अंडे और इनको चार चार पीस में हमने काट लिया है। अब हम अपना तेल है जो वो गर्म होने के लिए रख देंगे। तो दोस्तों, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और शेयर करना न भूलें, बेल आइकन भी दबा लें। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको इन, इस पे अंडे के लगाने का पेस्ट बताने जा रहा हूँ कैसे बनाएँ। तो यहाँ पर हम लेंगे दो बड़े चम्मच बेसन के और यहाँ पर लेंगे हम एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और यहाँ पर हम लेंगे नमक स्वाद अनुसार और यहाँ हल्दी पाउडर लेंगे एक चौथाई टीस्पून चम्मच। दोस्तों, हमने यहाँ पर लिया है गरम मसाला आधा चम्मच। तो दोस्तों, हमने यहाँ एक गिलास पानी लिया है। यह एकदम से नहीं इसमें डालना है, वरना यह ज़्यादा ही पेस्ट पतला हो जाएगा। इसको हमने गाढ़ा रखना है। तो दोस्तों धीरे धीरे करके थोड़ा थोड़ा पानी डालें और इसको ऐसे चलाते जाएं। देखिए दोस्तों, इसको आपको भी ऐसे ही चलाते जाना है, वरना यह बहुत ही पतला बन जाएगा और जो आपके अंडों पर नहीं चिपक पाएगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पर थोड़ा पानी और डाला है मैंने और ये हमारा पेस्ट जो है बनकर तैयार हो गया है। आपको इस तरह का गाढ़ा गाढ़ा पेस्ट रखना है जिससे यह अंडों पर अच्छे से चिपक जाए। तो यहाँ पर हम एक एक पीस करके इसमें डालेंगे और किसी चम्मच वगैरह या किसी आप हाथ की सहायता से ही इसको इसमें डुबो लें। मैं चम्मच की सहायता से इसको अच्छे से ढक दूंगा इससे। देखिए दोस्तों, अब हम इसको घेरेंगे एक एक पीस करके तेल में। हमारा तेल बिल्कुल तैयार है, ये देखिए। अब हमें ऐसे ही निकाल लेने हैं सभी पीस। ज़्यादा गर्म तेल में न घेरें, वरना यह बाहर से जल भी जाएंगे और आपको स्वाद नहीं आएगा खाने में। तो इसको चलाते भी जाएं।
इसको ऐसे हिलाना है। इसकी अदला बदली भी करनी है ताकि ऊपर से भी न कच्चे रह जाएँ। तो हमारे पकौड़े बनकर बिल्कुल तैयार होने वाले हैं। देखिए दोस्तों कैसे बढ़िया बने हैं। अब हम एक प्लेट में दिखाएँगे आपको। ये देखिए दोस्तों कितने।